Hi friends, welcome to my YouTube channel Indian crochet art, जहां पर हम हर फ्राइडे को आपके लिए एक नया क्रोशेट प्रोजेक्ट लेकर आते हैं और उसका डिटेल ट्यूटोरियल आप सभी के साथ शेयर करते हैं। तो आज का हमारा जो प्रोजेक्ट है वो है ये बोलेरो जैकेट। आप इसे कार्डिगन भी बुला सकते हैं। यहाँ पर मैंने ओवर साइज़ बनाया है, आप इसे अपने साइज़ में ए, अपने साइज़ में फिक्स फिक्स भी बना सकते हैं। छोटा बड़ा कैसे बनाना है वो सारा ही मैंने वीडियो में बताया हुआ है, तो वीडियो ध्यान से देखिएगा। अगर ये पसंद आ रहा है, बनाना चाहते हैं तो पहले वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर वीडियो को एंजॉय कीजिए। चलिए फिर शुरू करते हैं इसका डिटेल ट्यूटोरियल।
सो फ्रेंड्स, ये बोलेरो जैकेट बनाने के लिए मैं यहाँ पर ऊन ले रही हूँ, केबल यार्न, और दस नंबर का मैंने हुक लिया है three point two five M M. अगर आपको मैं यहाँ पर जितनी चेन से शुरुआत कर रही हूँ उतनी ही चेन से शुरुआत करके अगर आप इससे छोटा ग्यारह या बारह नंबर वाला हुक इस्तेमाल करोगे तो ये इसी चेन के साथ एक साइज़ छोटा बन जाएगा, ठीक है। और अगर आप यही वाला हुक साइज़ इस्तेमाल करते हो तो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी कि छोटा या बड़ा साइज़ कैसे बनाते हैं। तो अभी यहाँ पर हम सेवेंटी एट चेन बनाएंगे। तो सेवेंटी एट चेन बनाने के बाद हम इसे इस तरीके से सीधा सीधा ही फर्स्ट चेन तक लेकर जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए सीधा सीधा बिना ट्विस्ट किए हमें फर्स्ट वाली चेन में हमारे हुक को डालकर इसे स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देना है। सो फ्रेंड्स, ये 78 चेन को फर्स्ट चेन से जॉइंट करने के बाद हमें जो 78 चेन की रिंग मिली है, ये बड़ी साइज़ की, ये बनेगा हमारा आर्म होल। यानी कि हम आर्म होल से बुनाई शुरू करेंगे और दूसरे आर्म होल तक हमारी बुनाई फिनिश होगी। तो अगर आपका आर्म होल ये साइज़ में, ये नंबर ऑफ चेन में अगर बनाने से आपको ये बड़ा लग रहा है तो आप इसमें से आठ या फिर सोलह चेन कम कर दें। और अगर ये आपको छोटा लग रहा है तो आप इसमें आठ या फिर सोलह बढ़ा दें। उससे भी कम करना है तो सोलह से कम यानी कि एट का मल्टीपल होगा ट्वेंटी फोर घटा दे। और अगर बड़ी साइज़ में बनानी है उससे भी ज़्यादा तो आठ बढ़ाने से भी नहीं होता, सोलह बढ़ाने से भी नहीं मिलती आपकी साइज़, तो आप ट्वेंटी फोर चेन बढ़ा सकते हो, ठीक है। अब हम बुनाई शुरू करते हैं। फर्स्ट राउंड के लिए हमें यहाँ पर तीन चेन बनानी है। सो फ्रेंड्स, ये जो तीन चेन बनी है वो रहेगा हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट। अब हम सेकंड चेन में एक और डबल क्रोशेट बनाएंगे, उसके बाद हम थर्ड वाली चेन में एक और डबल क्रोशेट बनाएंगे।
दो दो फंदे जो हम निकाल कर बनाते हैं उसे हम डबल क्रोशेट कहते हैं। अगर आपको नहीं आता, बेसिक स्टिच भी नहीं आती, तो आप मेरे बेसिक स्टिच के प्लेलिस्ट में जाकर आ, सारी ही स्टिचेस आसानी से सीख सकते हैं और उसके बाद अपने लिए ये सारे के सारे प्रोजेक्ट जो मेरे चैनल पे है वो सभी बना सकते हैं। तो इस तरीके से हमें हर एक चेन में एक एक डबल क्रोशेट बनाते हुए ये पूरी राउंड को सेवेंटी एट स्टिचेस के साथ फिनिश करना है। So friends, seventy eight stitches double crochet बनाने के बाद जो फर्स्ट तीन चेन हमने बनाई थी ये राउंड की शुरुआत में, उसमें ऊपर जो तीसरी वाली चेन है उसमें हमें हुक को डालकर यहाँ पर स्लिप स्टिच से ये वाले राउंड को फिनिश करके ज्वाइन कर लेना है। अब नेक्स्ट राउंड के लिए हमें एक, दो और तीन चेन बनानी है। अगेन ये जो तीन चेन है वो हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट रहेगा। फिर नेक्स्ट स्टिच में हमें एक डबल क्रोशेट बनाना है और उसकी नेक्स्ट स्टिच में हमें एक और एक इंक्रीज करके थर्ड वाली स्टिच में हमें दो डबल क्रोशेट बनाने हैं। तो इस तरीके से हमें यही पैटर्न को 18 स्टिच तक रिपीट करना है। तो ये एक डबल क्रोशेट, फिर ये नेक्स्ट स्टिच में दूसरा डबल क्रोशेट और फिर सिक्स्थ वाले स्टिच में दो डबल क्रोशेट बनाएंगे हम, एक और ये दो। ठीक है, अब सेवन्थ वाले स्टिच में हम फिर से एक डबल क्रोशेट बनाएंगे, फिर एट्थ वाली स्टिच में हम एक डबल क्रोशेट बनाएंगे और जो नाइन्थ वाली स्टिच है उसमें हम फिर से दो डबल क्रोशेट बनाएंगे, एक और दो। तो हर दो स्टिच में एक एक डबल क्रोशेट बनाने के बाद तीसरी स्टिच में हमें एक इंक्रीज करना है। इस तरीके से हमें यहाँ पर हमने तीन बार बनाया है और तीन बार बनाना है ताकि हम 18 स्टिच यूज़ कर लेंगे। उसके बाद क्या करते हैं वो आगे देखते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने ये देखिए, यहाँ से हमने 18 स्टिच तक मैंने जैसे बताया दो स्टिच में एक के ऊपर एक और तीसरी वाली स्टिच में एक इंक्रीज के साथ दो, इस तरीके से हमने 18 स्टिच यूज़ कर ली है। अब हम नेक्स्ट 42 स्टिचेस तक सी, डबल क्रोशेट सिंगल स्टिच के ऊपर सिंगल स्टिच बनाएंगे, यानी कि कोई इंक्रीज नहीं करेंगे। ये दो, फिर ये तीन, ये चार, तो चार स्टिच हमने बुन ली है। इसी तरीके से हमें 42 स्टिचेस तक बुनना है।
सो फ्रेंड्स, ये 42 स्टिचेस मैंने बिना इंक्रीज़ के बुनी है। तो यहाँ पर हमने इंक्रीज़ वाली पैटर्न में 18 यूज़ की थी, उसके बाद हमने 42 यूज़ की है। तो यहाँ पर फिर से हमारे पास 18 स्टिच बची है। तो ये वाली 18 स्टिच में हम फिर से जो पहले इंक्रीज़ वाली पैटर्न थी उसी को रिपीट करेंगे, यानी कि ये 42 स्टिचेस के बाद हम एक और दो स्टिचेस सिंपल बुनेंगे और तीसरी वाली स्टिच में हम दो डबल क्रोशेट बुनेंगे, यानी कि एक इंक्रीज करेंगे। ये एक और ये दो। ओके, अगेन हम फोर्थ वाले स्टिच में एक डबल क्रोशेट बुनेंगे, फिफ्थ वाले स्टिच में हम एक और डबल क्रोशेट बुनेंगे और सिक्स्थ वाले स्टिच में हम दो डबल क्रोशेट बुनेंगे, यानी कि एक इंक्रीज करेंगे। तो इसी तरीके से हम ये बाकी की 18 स्टिचेस को यूज़ करते हुए यही पैटर्न फॉलो करके ये सेकेंड राउंड को फिनिश करेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने 18वीं वाली यानी कि आखिरी स्टिच में दो डबल क्रोशेट बनाकर एक इंक्रीज़ किया है और अब ये राउंड फिनिश होता है तो मैं इसे यहाँ पर थर्ड वाली स्टिच में हुक को डालकर स्लिप स्टिच से जॉइंट कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से। और अब हम फिर से एक, दो और तीन चेन बनाकर थर्ड राउंड की शुरुआत करेंगे। तो अब ये थर्ड राउंड में हम अ, अगले वाले राउंड में जिस तरीके से हमने दो सिंपल स्टिचेस बुनी थी और तीसरी वाली स्टिच में इंक्रीज़ किया था, उसी तरीके से हमें ये वाले राउंड में तीन सिंपल स्टिचेस बुननी है और चौथी वाली स्टिच में इंक्रीज़ करना है। तो ये फर्स्ट तीन चेन को अगर हम एक डबल क्रोशेट गिने तो ये दो डबल क्रोशेट हुए। अब ये हो गया हमारा तीसरा और अब हम चौथी स्टिच में बनाएंगे दो डबल क्रोशेट। तो एक और सेम स्टिच में हम बनाएंगे दूसरा। फिर नेक्स्ट तीन स्टिचेस में हम एक के ऊपर एक ही बनाएंगे, तो ये एक, नेक्स्ट में बनाएंगे फिर से एक, अगेन नेक्स्ट में बनाएंगे फिर से एक और उसकी नेक्स्ट वाले स्टिच में हम बनाएंगे दो डबल क्रोशेट, यानी कि हर चौथी स्टिच में हम एक डबल क्रोशेट इंक्रीज करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से हमें ये दो बार हमने किया है, हमें और चार बार रिपीट करना है ताकि हमारी जो 18 प्लस 8 यानी कि हमारे पास नीचे जो इंक्रीज के साथ पैटर्न में 24 स्टिचेस थी वो फिनिश हो जाएगी और फिर से हमारी 42 स्टिचेस जो सिंगल एक के ऊपर एक बुनाई करते हैं हम वो शुरू होगी। तो उसके ऊपर हम फिर से एक के ऊपर एक बुनाई करेंगे। अभी हम ये दो बार जो रिपीट किया है उसे और चार बार रिपीट करने के बाद फिर मिलते हैं।
सो फ्रेंड्स, तो ये सेकेंड राउंड में हमने 18 स्टिचेस यूज़ की थी बुनाई में इंक्रीज़ वाली पैटर्न के लिए। तो वो इंक्रीज़ वाली स्टिचेस को अगर हम काउंट करें तो यहाँ पर सेकेंड राउंड में हमारे पास 24 स्टिचेस थी। उसके बाद हमने 52 स्टिचेस, यानी ये देखिए यहाँ पर मैंने स्टिच मार्कर लगा रखा है, 42 स्टिचेस हमने सिंपल बिना इंक्रीज के बुनी थी, ठीक है। अब ये सेकेंड राउंड, थर्ड राउंड की शुरुआत से ही हमने तीन स्टिचेस सिंपल और चौथी वाली स्टिच में इंक्रीज किया, ठीक है। तो जो 24 स्टिचेस थी वो यूज़ होने के बाद 6 इंक्रीज के साथ यहाँ पर हमारे पास 30 स्टिचेस है। अब फिर से हम यहाँ से 42 स्टिचेस सिंपल बुनेंगे बिना इंक्रीज किए, और फिर जो यहाँ पर हमारे पास 24 स्टिचेस बची है वहाँ पर हम फिर से एक, दो और तीन स्टिचेस बिना इंक्रीज किए यानी कि सिंपल बुनेंगे और चौथी वाली स्टिच में इंक्रीज करेंगे। तो यहाँ पर भी हमारे पास 24 के ऊपर इंक्रीज के साथ 30 स्टिचेस बन जाएगी। और फिर हम राउंड को यहाँ पर स्लिप स्टिच की हेल्प से ज्वाइन करेंगे और तीन चेन बनाकर चौथा राउंड शुरू करेंगे। चौथे राउंड में भी हमें यही प्रोसेस रिपीट करना है। पहले सेकंड राउंड में जैसे हमने दो सिंपल और तीसरे में इंक्रीज किया, यहाँ पर तीन सिंपल और चौथे में इंक्रीज किया, उसी तरह यहाँ पर हम चार सिंपल बुनेंगे और पांचवी वाली स्टिच में इंक्रीज करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट राउंड में हम छः सिंपल बुनेंगे और सातवीं वाली स्टिच में इंक्रीज करेंगे और उसके नेक्स्ट राउंड में हम सात सिंपल बुनेंगे और आठवीं वाली स्टिच में इंक्रीज करेंगे। तो इस तरीके से हम कुछ राउंड बुनने के बाद फिर मिलते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि अगर छोटा या बड़ा साइज़ बनाएंगे तो सपोज़ कि हम यहाँ पर एक साइज़ छोटा बना रहे हैं, ठीक है, तो हम सेवेंटी एट स्टिचेस की जगह पर यहाँ पर सेवेंटी स्टिचेस बना रहे हैं, यानी कि आठ चेन कम बना रहे हैं। तो आठ चेन कम बना बना रहे हैं तो यहाँ पर जो हम छः बार रिपीट कर रहे हैं इंक्रीज वाला स्टिचेस पैटर्न, उसे सिर्फ पाँच बार रिपीट करना है। तो पहले से ही यहाँ पर तीन कम हो जाएगी और ये वाले छोर पर भी तीन कम हो जाएगी, यानी कि यहाँ पर जो 18 स्टिचेस हम यूज़ कर रहे थे उसकी जगह हम 15 यूज़ करेंगे यहाँ पर और 15 यूज़ करेंगे यहाँ पर। और फिर यहाँ पर जो हम 42 स्टिचेस सिंपल बुनाई कर रहे थे वहाँ पर हमें दो कट कर लेने हैं, यानी 42 की जगह हम 40 स्टिचेस बनाएंगे। ओके, सपोज कि हम उससे भी कम बना रहे हैं तो यहाँ पर हम 15 की जगह 12 यूज़ करेंगे स्टिचेस और यहाँ पर 42 की जगह 40 की जगह हम थर्टी एट यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से हमें तीन यहाँ से कट करना है, तीन यहाँ से कट करना है और दो यहाँ से करना है। और अगर बड़ा साइज बना रहे हैं तो तीन यहाँ पर इंक्रीज करना है, हम टोटल आठ चेन बढ़ा बढ़ाएंगे अगर बड़ा साइज बना रहे हैं तो। तो उन आठ चेन को हम डिवाइड इस तरीके से करेंगे, यहाँ से यहाँ पर हम तीन बढ़ाएंगे, यहाँ पर बीच वाले पोर्शन में हम दो बढ़ाएंगे और यहाँ पर तीन बढ़ाएंगे। तो तीन, दो और तीन इस तरीके से हमें बढ़ाना भी है और घटाना भी है। I hope आपको समझ आ चुका होगा। अगर फिर भी कोई क्वेरीज है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये आर्म होल का शेप अब आपको नज़र आ रहा होगा। हमने यहाँ पर सिक्स राउंड कंप्लीट कर लिए हैं और यहाँ पर आखिरी वाले राउंड में हमने सिक्स स्टिचेस सिंपल और सातवीं वाली स्टिच में हमने इंक्रीज़ किया है। और फिर फोर्टी टू स्टिचेस, ये देखिए यहाँ पर आपको स्टिच मार्कर नज़र आ रहा होगा, यहाँ से लेकर फोर्टी टू स्टिचेस सिंपल बुनी है और फिर से यहाँ से लेकर एंड तक हमने six time six stitches simple and सातवीं स्टिच में इंक्रीज़ किया है, इस तरीके से बुनाई की है। तो अब हमें सेवन्थ और एट्थ राउंड पूरे राउंड में बिना बिना किसी भी जगह पर किसी भी तरह की इंक्रीज़ नहीं करनी है, सिंपल ही बुनना है, यानी कि हर एक स्टिच में हमें एक एक डबल क्रोशेट बनाना है। तो शुरुआत हम फिर से तीन चेन से ही करेंगे। सो सातवें राउंड की शुरुआत करते हैं। पहले तीन चेन बुन लेते हैं जो कि हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट बनेगा। उसके बाद नेक्स्ट जो डबल क्रोशेट स्टिच है उसके ऊपर हम एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। उसके बाद उसकी नेक्स्ट वाली स्टिच के ऊपर हम एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। फिर उसकी नेक्स्ट वाली स्टिच के ऊपर हम एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। इसी तरीके से हम ये देखिए, ये यहाँ से लेकर पूरा राउंड, ये देखिए ये पूरा राउंड हमें फिनिश करना है। हर एक स्टिच के ऊपर एक स्टिच लेनी है, डबल क्रोशेट स्टिच। और फिर नेक्स्ट राउंड यानी कि आठवां राउंड भी सेम इसी तरीके से शुरू करना है और सारी स्टिचेस के ऊपर एक एक डबल क्रोशेट स्टिच बनाकर फिनिश करना है। तो हम मिलते हैं अब नाइन्थ वाले राउंड में। सो फ्रेंड्स, बिना इंक्रीज के दो राउंड बनाने के बाद सेवन और एट, अब हम नाइन्थ वाला राउंड शुरू कर रहे हैं। ये देखिए मैंने तीन चेन बना ली है। अब हमें ये तीन चेन जो हमारी है वो हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट है। अब हमें नेक्स्ट आठ स्टिचेस में एक एक डबल क्रोशेट बनाना है, सॉरी सात स्टिचेस में एक एक डबल क्रोशेट बनाना है। तो ये हमारा तीन हो गया, ये चार, पाँच, छः और ये हो गया हमारा सात। तो सात स्टिचेस में एक एक डबल क्रोशेट बनाने के बाद हमें आठवीं वाली स्टिच में दो डबल क्रोशेट बनाने हैं, यानी कि एक इंक्रीज करना है। ये देखिए एक और ये हमारे दो, ठीक है। तो ये जो प्रोसीजर है सात स्टिच सिंपल और आठवीं स्टिच में आ, एक इंक्रीज के साथ दो डबल क्रोशेट, ये हमें और पांच बार रिपीट करना है। और उसके बाद फिर से हमें 42 स्टिचेस सिंपल बुनाई करनी है और फिर हम ये वाली साइड पर आ जाएंगे। ये देखिए यहाँ पर स्टिच मार्कर जहाँ पर मैंने लगाया है वहाँ पर हमारी 42 स्टिचेस फिनिश होगी। फिर यहाँ पर हमें फिर से सात डबल क्रोशेट बिना इंक्रीज के और आठवीं वाली स्टिच में इंक्रीज वाला डबल क्रोशेट यानी कि एक साथ दो बुनने हैं। तो इसी तरीके से ये राउंड फिनिश करने के बाद नाइन्थ वाला हम टेंथ और इलेवेंथ राउंड फिर से जैसे हमने सातवां और आठवां बिना इंक्रीज किए पूरा बुना था उसी तरीके से नेक्स्ट दो राउंड ये नाइन्थ वाले के बाद टेंथ वाला और इलेवन वाला हम बिना इंक्रीज किए सिंपल बुनेंगे। तो अब हम मिलेंगे ट्वेल्थ वाले राउंड में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने नाइन्थ वाला राउंड नाइन स्टिचेस के बाद, सॉरी एट स्टिचेस के बाद नाइन्थ वाली स्टिच में इंक्रीज करके फिर forty two stitches and again six time repetition of that particular pattern which we have made here, वो फिनिश करके मैंने नेक्स्ट uh, यानी कि दसवीं और ग्यारहवीं लाइंस जो है उसे मैंने एक के ऊपर एक बिना इंक्रीज किए पूरा राउंड, दोनों के दोनों राउंड में बिना इंक्रीज किए दोनों राउंड मैंने फिनिश कर ली है। अभी हमें और दो राउंड बनाने हैं। तो जो हमारा बारहवां राउंड होगा उसमें हम हर नाइन स्टिच के बाद टेंथ वाली स्टिच में इंक्रीज करेंगे और ऐसा हम यहाँ से छः बार करेंगे। उसके बाद फोर्टी टू स्टिचेस बिना इंक्रीज किए फोर्टी टू के ऊपर फोर्टी टू और बाद में at the end forty two stitches finish होने के बाद यहाँ पर हम फिर से ten sorry nine stitches simple और टेंथ वाली में इंक्रीज, इस तरीके से छः रिपीटेशन करेंगे। तो ये ग्यारहवां राउंड होने सॉरी बारहवां राउंड फिनिश होने के बाद हम तेरहवां राउंड जो बनाएंगे वो फिर से सिंपल ही बनाएंगे, यानी कि सारी स्टिचेस के ऊपर हम एक एक स्टिचेस बनाएंगे। तो यहाँ पर ये वाले राउंड में मेरे पास टोटल एक सौ पचास यानी कि वन फिफ्टी स्टिचेस है। तो मैं ग्यारहवें राउंड में इंक्रीज करूँगी तो मेरे टोटल राउंड में पूरी बारह स्टिचेस बढ़ेगी, तो मेरे पास हो जाएगी एक सौ बासठ यानी वन सिक्सटी टू स्टिचेस, ठीक है। और फिर तेरहवें राउंड में भी मेरे पास होगी टोटल, क्योंकि वहाँ पर हमें इंक्रीज़ नहीं करना, इसलिए 162 स्टिच के ऊपर हम 162 स्टिचेस ही बनाएंगे। तो अब हम बारहवें और ग्यारहवें राउंड के बाद मिलते हैं।
सो फ्रेंड्स, मैंने बारहवीं और तेरहवीं लाइन फिनिश कर ली है। मैंने पहले आपको बताया था तब मुझसे थोड़ी मिस्टेक हो गई थी। हमें बारहवीं वाली लाइन में एट सिंपल यानी कि एक के ऊपर एक बुननी है स्टिचेस, और नाइन्थ वाली जो स्टिच आएगी उसमें हमें इंक्रीज़ करना है। फिर एट सिंपल, फिर नाइन्थ वाली में इंक्रीज़, इस तरीके से हमें बारहवीं लाइन बुननी है। मैंने शायद आपको पहले नाइन सिंपल और टेंथ वाली में इंक्रीज़ बताया था, लेकिन आगे क्योंकि हमने एट सेवन सिंपल और एट वाली में इंक्रीज़ किया था, तो अभी nine simple sorry eight simple और नाइन वाली में इंक्रीज़ होगा, ठीक है। अब देखिए, आप किसी भी साइज़ का बना रहे हो, यहाँ तक की प्रोसीजर सेम रहेगी। अब मैं मीडियम साइज़ का बना रही हूँ, मेरा यहाँ पर ये जो आगे का राउंड शेप है वो मुझे मिल गया है। अभी आगे हम इसमें और दो तीन राउंड बनाएंगे, इसलिए ये इसकी जो चौड़ाई है आगे की एक साइड की चौड़ाई वो हमें परफेक्ट मिल जाएगी। अगर आप थोड़ा पतला धागा इस्तेमाल कर रहे हो, सेम ही साइज़ बना रहे हो, तो हो सकता है कि आपके डबल क्रोशेट की जो लंबाई है वो छोटी बनेगी because of your thin thread. तो उस समय आपको क्या करना है, यहाँ तक का प्रोसीजर सेम रहेगा। उसके बाद आपको अल्टरनेटिव राउंड में यानी कि तेरहवें राउंड के बाद अगर अभी भी आपको बनाना है तो आपको दो राउंड बनाने पड़ेंगे। इसके बाद आपको इंक्रीज़ वाला राउंड बनाना है, अकॉर्डिंगली इंक्रीज़ करना है। लास्ट राउंड में हमने एट सिंपल और नाइन्थ वाली में इंक्रीज़ किया था, तो इसके बाद वाले राउंड में हमें टेन सिंपल और सॉरी नाइन सिंपल और टेंथ वाले स्टिच में इंक्रीज़ करना है और उसे छः बार रिपीट करना है। बाद में फोर्टी टू स्टिचेस सिंपल बुननी है और अगेन पीछे वाली साइड यहाँ पर same repetition of six time increase वाला करना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक इंक्रीज वाला राउंड, फिर एक सिंपल, फिर एक इंक्रीज वाला, फिर एक सिंपल, उसी तरह तरीके से आगे बढ़ना है। अगर आप बहुत बड़े साइज में बना रहे हो तो ये करना पड़ेगा, अदरवाइज स्मॉल साइज में और ये वाली साइज में इतना ही प्रॉपर हो रहेगा आपका जो राउंड्स है। अगर ये दोनों साइज़ में यानी स्मॉल और मीडियम दोनों साइज़ में आप बहुत ही बारीक थिन वाले धागे से करोगे तो हो सकता है कि आपको तेर की जगह पंद्रह लाइन बनाने, पंद्रह राउंड बनाने पड़े, ठीक है। तो ये आगे का आप देख सकते हैं, ये हमारा आर्म होल है और आगे का जो हमारा राउंड शेप है वो हमें मिल चुका है। मैंने आपको बताया अभी आगे दो तीन राउंड हमें फिर बुनने हैं, इसलिए हमें हमारी एक साइड की चौड़ाई मिल जाएगी, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये देखिए ये हमारा आर्म होल, ये चेस्ट का एक साइड का पार्ट। अब हमें जो हमारा ये जो जैकेट है उसका सिर्फ और सिर्फ पीछे का हिस्सा बुनना है। उसके बाद हम फिर से ये वाला जो पोर्शन है उसे यहाँ पर रिपीट करेंगे, ठीक है। वो कैसे करेंगे वो मैं बाद में बताती हूँ। अभी हमें सिर्फ और सिर्फ पीछे का हिस्सा ही बुनना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास ये वाले राउंड में टोटल एक सौ बासठ यानी कि वन सिक्सटी टू स्टिचेस है, ठीक है। तो हमें यहाँ से ये देखिए, यहाँ से हम राउंड की शुरुआत करेंगे तो हमें एक सौ बासठ का आधा कितना होता है, एटी वन, एटी वन स्टिचेस बुननी है, ठीक है। तो मैं 81 स्टिचेस बुनती हूँ और उसके बाद आपको मिलती हूँ। अगर आपको ये लास्ट वाले सिंपल राउंड में कम या ज़्यादा स्टिचेस मिलती है आपके साइज़ या यान के अकॉर्डिंग, तो आपको उसका आधा बुनना है, आपके पास जो भी नंबर है उसका आधा बुनना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं 81 स्टिचेस बुनने के बाद आपको मिलती हूँ। सो फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने राउंड नंबर 14 की शुरुआत की है। एक के ऊपर एक स्टिचेस बुनते हुए मैंने टोटल 81 स्टिचेस यहाँ तक बुनी है, ताकि half of the round finish किया है, ठीक है। अब 81 स्टिचेस यानी कि ये हमारा जो लास्ट राउंड था थर्टीन्थ वाला, उसमें हमने 162 स्टिचेस बुनी थी, इसलिए यहाँ पर हमें आधी स्टिचेस यानी कि 81 स्टिचेस बुननी है। अब 81 स्टिचेस बुनने के बाद हमें तीन चेन बनानी है, ये देखिए। सो यहाँ से हम एक, दो और तीन चेन बनाकर इसे इस तरीके से घुमा लेंगे। अब ये जो तीन चेन हमने बनाई है ये हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट बनेगा। तो जो नेक्स्ट डबल क्रोशेट है उसके ऊपर हेड चेन में हम एक डबल क्रोशेट बनाएंगे, फिर उसके नेक्स्ट वाले डबल क्रोशेट यानी कि इसके ऊपर हम एक और डबल क्रोशेट बनाएंगे और इसी तरीके से हम ये पूरा फिफ्टींथ वाला राउंड, ये जो हमने 81 स्टिचेस यहाँ पर फोर्टीन्थ राउंड में बनाई थी, उसके ऊपर एक के ऊपर एक स्टिचेस बुनते हुए हम ये फिफ्टींथ वाला राउंड फिनिश करेंगे। और इसी तरीके से हम देखिए ये बुनते हुए जब यहाँ पर हमारी ये वाली स्टिच तक पहुँचेंगे, यहाँ जो तीन चेन है उसके ऊपर भी एक स्टिच आएगी। उसके बाद तीन चेन बनाकर फिर से यहाँ से जैसे हमने घुमा लिया और शुरू की बुनाई, उसी तरीके से नेक्स्ट सिक्सटीन राउंड की बुनाई हम यहाँ से तीन चेन लेकर मुड़ जाएंगे और सिक्सटीन राउंड की बुनाई शुरू करेंगे। तो इस तरीके से हम ये हमने एक बना ली है, दूसरी बना रहे हैं। तो ये दो को अगर काउंट ना करें तो और हमें आठ या नौ रो बनानी पड़ सकती है। ये आपके साइज़ के अकॉर्डिंग होगा। अब आपको कैसे पता चलेगा कि आपको पीछे की साइड कितना इंच बुनना है, तो आपको बहुत ही सिंपल मेजरमेंट कर, लेना है। आपको अपनी चेस्ट का मेजरमेंट लेना है। सपोज़ कि आपकी चेस्ट का मेजरमेंट है थर्टी टू, तो आपको ये वाली साइड से सो फ्रेंड्स, ये आपका जो आर्म होल है उसका ये जो अंडर आर्म साइड का पोर्शन है वहाँ से आपको इस तरीके से सीधी मेजर टेप रख के इस तरीके से नापना है। तो ये जो हमने बुनाई की है वो तकरीबन ऑलमोस्ट सिक्स इंच है, तो इसका डबल होता है ट्वेल्व इंच। और हमारा जो चेस्ट का मेजरमेंट है वो थर्टी टू इंचेस है, तो उसका आधा होता है सोलह इंच। यानी ये वाले मेजरमेंट का डबल और चेस्ट के मेजरमेंट का आधा, इसका डबल है ट्वेल्व और चेस्ट के मेजरमेंट का आधा है सोलह। सोलह माइनस ट्वेल्व फोर इंच होता है। तो ये जो पीछे की बुनाई हम कर रहे हैं यहाँ पर हमें फोर इंचेस बुनाई करनी है। अगर आप थर्टी थ्री चेस्ट के लिए बना रहे हो तो आपको चेस्ट का आधा होगा साढ़े सोलह इंच और ये है हमारा सिक्स इंच, तो इसका डबल होगा बारह इंच, तो साढ़े सोलह माइनस बारह करना है तो आएगा साढ़े चार। तो फिर आपको यहाँ पर साढ़े चार इंच मिलने तक आपको बुनाई करनी है। बहुत ही सिंपल मेजरमेंट है, किसी भी चेस्ट को, चेस्ट के लिए आप बना सकते हो। सिर्फ यही मेथड यूज़ करना है कि जितना आपने यहाँ पर बुना है उसका डबल, उसके डबल को हमारे टोटल चेस्ट के मेजरमेंट के हाफ में से माइनस कर लेना है और जो नंबर हमें मिलता है उतनी बुनाई हमें यहाँ पर ये दोनों जो फ्लिप है उसके बीच में पीछे की ओर करनी है। ठीक है, चलिए तो अब यहाँ पर मुझे साढ़े चार इंच चाहिए बुनाई, तो मैं देखती हूँ मुझे दस रो से मिलती है या फिर ग्यारह राउंड बनाने पड़ सकते हैं। तो मैं साढ़े चार इंचेस मिलने तक बुनाई करूँगी। इसी तरीके से एटी वन, एटी वन स्टिचेस बनाती जाऊँगी और फिर आपसे मिलती हूँ। फिर हम सामने वाली साइड का ये पोर्शन बनाएंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये देखिए मैंने बैक साइड की बुनाई ग्यारह राउंड बनाए हैं और मुझे साढ़े चार इंच मिल गए हैं। तो अब हम आगे, अगर आप थोड़ा थिन या फिर थोड़ा मोटा वाला यार्न यूज़ कर रहे हो तो हो सकता है आप, आपको थोड़ी ज़्यादा या कम राउंड बनाने पड़ सकते हैं। यहाँ पर मैंने ग्यारह राउंड बनाए हैं। अब हम ये देखिए, ये जो वाला ये पोर्शन हमने बुनाई की थी जो आर्म होल से लेकर यहाँ तक, वही बुनाई हमें रिवर्स में शुरू करनी है। तो ये देखिए यहाँ पर तो हमारे पास सिर्फ 81 स्टिचेस है। ये वाले राउंड में हमारे पास लास्ट जो राउंड था फ्लिप वाला, वहाँ पर हमारे पास थी एक सौ, एक सौ बासठ, यानी कि वन सिक्सटी टू स्टिचेस। तो यहाँ पर क्योंकि 81 स्टिचेस है हमारे पास, इसलिए इसलिए हम ये देखिए जहाँ पर हमारा राउंड पूरा पूरा होता है वहाँ से हम चेन शुरू करेंगे। और हमें हमें क्योंकि 162 स्टिचेस चाहिए तो हम 81 चेन बुनेंगे। 81 स्टिचेस ऑलरेडी हमारे पास है, हमें और 81 स्टिचेस चाहिए राउंड में, राउंड को कंप्लीट करने के लिए। तो मैं यहाँ पर और 81 चेन बनाने के बाद आपसे मिलती हूँ। सो फ्रेंड्स 81 चेन बनाने के बाद बाद हम इसे यहाँ पर ये वाले छोर पर जो तीन चेन है उसकी सबसे ऊपर वाली चेन में इस तरीके से हुक को डालकर स्लिप स्टिच लगाकर इसे हम जॉइंट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। और उसके बाद हम एक, दो और तीन चेन बनाएंगे। ओके, तो ये जो तीन चेन हमने बनाई ये हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट बनेगा। इसके बाद हम उसकी नेक्स्ट वाली चेन में एक और डबल क्रोशेट बनाएंगे, फिर उसकी नेक्स्ट वाली चेन में एक और डबल क्रोशेट बनाएंगे। और इसी तरीके से हमने जो 81 चेन्स बनाई है उस सारी की सारी चेन के ऊपर हम एक एक डबल डबल क्रोशेट बनाकर ये जो हमारा हाफ राउंड है जो कि हमने चेन से बनाया उसे यहाँ तक फिनिश करेंगे। ये देखिए जहाँ से हमने चेन की शुरुआत की थी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमें ये ये मिलेंगे चेन की जगह पर डबल क्रोशेट मिलेंगे जो कि हमने 81 ही बनाई थे, ठीक है, यहाँ तक। तो ये 81 स्टिचेस चेन के ऊपर बनाने के बाद हम 81 डबल क्रोशेट के ऊपर और 81 स्टिचेस बनाएंगे ताकि हमारे ये जो हमारा करंट राउंड जो हम बुन रहे हैं उसमें हमें टोटल 162 डबल क्रोशेट मिल जाएंगे। तो 162 डबल क्रोशेट बनाने के बाद इन शॉर्ट हमें हर एक स्टिच के ऊपर एक एक डबल क्रोशेट बनाना है, चाहे वो चेन स्टिच हो चाहे वो डबल क्रोशेट स्टिच हो। तो at the end of the round हमारे पास 162 डबल क्रोशेट होंगे। तो उस 162 डबल क्रोशेट के साथ मिलते हैं थोड़ी देर में। सो फ्रेंड्स ये देखिए हमने जो 81 चेन्स बनाई थी उसके ऊपर हमने एक एक डबल क्रोशेट बना लिया है। और यहाँ पर जो हमारे पास 81 डबल क्रोशेट थे उसके ऊपर एक एक डबल क्रोशेट बनाकर हमने ये वाला राउंड फिनिश किया है। अब ये वाले फ्लिप के लिए ये जो फर्स्ट राउंड हमने बनाया है वो ये वाली फ्लिप का हमारा थर्टीन्थवा राउंड है, ठीक है। तो यहाँ पर थर्टीन्थ में राउंड में हमारे पास वन सिक्सटी टू स्टिचेस थी, यहाँ पर भी one sixty sorry one sixty two stitches थी, तो यहाँ पर भी one sixty two stitches stitches ये है।
अब हमें क्या करना है, अब हमें जो हमने ट्वेल्थ वाला राउंड बुना था उसे देखना है। तो उसमें हमने क्या किया था, ये देखिए यहाँ से हमारा राउंड शुरू होता था तो हमने आठ आठ स्टिचेस को यानी कि एट स्टिचेस को सिंपल बुना वन ऑन वन, और जो नाइन्थ वाली स्टिच थी वहाँ पर हमने इंक्रीज़ किया। तो अभी यहाँ पर जो ट्वेल्थ वाला राउंड ये साइड से जो बनेगा उसमें हमें डिक्रीज़ करना है, सेम पैटर्न में डिक्रीज़ करना है। यहाँ पर हम आठ स्टिचेस सिंपल और नाइन्थ वाली में इंक्रीज़ कर रहे थे, यहाँ पर हम आठ स्टिचेस सिंपल बुनेंगे और नाइन्थ वाली और टेंथ वाली को मिलाकर एक स्टिच बना देंगे, यानी कि एक स्टिच डिक्रीज हो जाएगी। आप घबराइए मत, मैं अभी आपको बताती हूँ कि वो हम कैसे करेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये वाला राउंड फिनिश होने के बाद मैंने तीन चेन ऑलरेडी बना कर रखी है, जो कि हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट बनेगा। अब हम नेक्स्ट स्टिच में हमारा सेकंड डबल क्रोशेट बनाएंगे। ये हो गए हमारे दो, अभी तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये हो गए हमारी आठ simple one on one stitch. Okay, अब हमें नाइन्थ और टेंथ को मिलाकर सिर्फ एक ही स्टिच बना देनी है, यानी कि एक डिक्रीज करना है। तो हम यार्न ओवर करेंगे, ये नाइन्थ वाली जो स्टिच है उसमें हम इस तरीके से हुक डालकर धागा खींच लेंगे। ठीक है, अब हम सीधा नेक्स्ट यानी टेंथ वाली स्टिच में हुक को डालेंगे और वहाँ से भी धागा खींच लेंगे। अब हमारे हुक में एक, दो, तीन और चार लुप्स है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, पहले दो में से निकालेंगे और फिर बाकी के में से निकालेंगे। तो ये जो नीचे दो स्टिच थी वो मिलकर यहाँ पर सिर्फ एक ही स्टिच बन गई। ओके, फिर से एक बार देख लेते हैं। सो ये देखिए, यार्न ओवर किया, नाइन्थ वाली स्टिच में हुक को डाला और धागा खींचा और फिर टेंथ वाले स्टिच में हुक को डाला और धागा खींच लिया। अब यार्न ओवर करके हम पहले दो या तीन में से जो भी आपको आ, सीधा लगे वो आप कर सकते हैं और बाद में यार्न ओवर करना है और बाकी के में से निकाल देना है। तो ये हमारा बन जाएगा दो के ऊपर सिर्फ एक डबल क्रोशेट। अब हम फिर से ग्यारहवीं वाली जो हमारी स्टिच है वहाँ पर हम एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। ये देखिए एक, फिर नेक्स्ट स्टिच में दूसरा, नेक्स्ट में तीसरा, उसकी नेक्स्ट वाली में चौथा, फिर पांचवा, छठा, सातवां और आठवां डबल क्रोशेट। उसके बाद हम फिर से डिक्रीज करेंगे नाइन्थ और टेंथ को मिलाकर। ये देखिए एक और ये दो, यार्न ओवर करके पहले तीन में से निकालूंगी, फिर से यार्न ओवर और बाकी दो में से। तो इस तरीके से हमारा एक एक डिक्रीज होगा। यहाँ पर हमने दो बार जो प्रोसेस रिपीट किया है उसे हमें और चार बार करना है ताकि हमारे टोटल छः हो जाएंगे। तो चार बार ये प्रोसेस और रिपीट करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक मतलब चार बार टोटल छः बार में हमारे छः डबल क्रोशेट डिक्रीज हो जाएंगे। उसके बाद हमें 42 स्टिचेस, जैसे हम ये वाली फ्लिप में यहाँ से लेकर यहाँ तक 42 स्टिचेस सिंपल बुन रहे थे, उसी तरीके से 42 स्टिचेस सिंपल बुननी है और स्टिच मार्कर लगा देना है। और उसके बाद फिर से हमें आठ स्टिचेस सिंपल और नाइन्थ और टेंथ को मिलाकर एक डिक्रीज कर लेना है और वही प्रोसीजर को और पांच बार रिपीट करना है ताकि वो वाली साइड भी ये टोटल छः बार हो जाए। तो टोटल हमारा जो राउंड है उसमें हम बारह डिक्रीज करेंगे। तो वो ये वाले देखिए, ये वाले फ्लिप में जो हमारा बारहवां राउंड है उसमें टोटल 150 स्टिचेस है। तो यहाँ पर भी बारहवें राउंड में हमें 150 स्टिचेस मिल जाएगी। ठीक है, बारह डिग्री, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास 162 है। ये प्रोसीजर हम करने के बाद हमारे पास बचेगी 150 स्टिच। अब नेक्स्ट जो दो, दो राउंड होंगे, यानी कि यहाँ से हम गिने तो तीसरा और चौथा, और अगर यहाँ मैं आपको बताऊँ तो ये देखिए ये तेरहवां राउंड है, ये बारहवां है, तो उसके बाद है ग्यारहवां और दसवां। तो ग्यारहवें और दसवें राउंड में यहाँ पर हमने कुछ नहीं किया है, वन ऑन वन बुनाई की है बिना इंक्रीज के। तो ये वाली साइड भी हमें उसी तरीके से डिक्रीज नहीं करना है, वन ऑन वन बुनाई कर लेनी है। तो हमारा जो ये दूसरा राउंड फिनिश होने के बाद हमारे पास 150 स्टिचेस होगी हमारे राउंड में। तो हमें नेक्स्ट दो राउंड तक वन ऑन वन बुनाई बिना डिक्रीज के करनी है ताकि नेक्स्ट दो राउंड की बुनाई करने के बाद हमारे पास फिर भी 150 स्टिचेस ही होगी। तो मैं ये वाली डिक्रीज वाले राउंड फिनिश करने के बाद सिंपल बिना डिक्रीज के दो राउंड फिनिश करती हूँ और उसके बाद आपको नेक्स्ट राउंड में मिलती हूँ।
सो फ्रेंड्स, ये दूसरे लाइन में डिक्रीज़ वाला पूरा राउंड फिनिश करने के बाद हमने तीसरा और चौथा बिना डिक्रीज़ किए सादा ही बुना है। अब हमें पांचवा राउंड में हमें यहाँ देखना है कि यहाँ पर हमारे पास कितने स्टिचेस हैं। तो ये एक, दो, तीन और चार। तो जो पांचवा राउंड है वहाँ पर हमने यहाँ पर इंक्रीज़ भी किया है और हमारे पास यहाँ पर स्टिच है। सो फ्रेंड्स, ये वाले राउंड में यहाँ पर हमारे पास 138 स्टिचेस है टोटल। तो हमें 12 स्टिचेस और डिक्रीज़ करनी है क्योंकि यहाँ पर हमारे पास 150 स्टिचेस है। तो उसे डिक्रीज़ कैसे करना है, जैसे हमने यहाँ पर किया था सेकंड राउंड में, उसी तरीके से डिक्रीज़ करना है। फ़र्क सिर्फ इतना है, जिस तरीके से हमने यहाँ से पाँचवें राउंड में इंक्रीज़ किया है उसी तरीके से यहाँ पर यहाँ से पाँचवें राउंड में डिक्रीज़ करना है। यहाँ पर हमने आठ स्टिच के बाद डिक्रीज़ किया था, ये वाले राउंड में हम सात स्टिच के बाद डिक्रीज़ करेंगे और ऐसा हम और पांच बार रिपीट करेंगे। फिर यहाँ पर हम 42 स्टिचेस सिंपल बुनेंगे और उसके बाद यहाँ से हम फिर से छः बार आ, सात सिंपल स्टिच और आठवीं स्टिच में डिक्रीज इस तरीके से बुनेंगे। तो एक आध सैंपल मैं आपको दिखा देती हूँ कि कैसे बुनना है। तीन चेन हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट है। अब हम सेकंड स्टिच में सेकंड डबल क्रोशेट बनाएंगे और इसी तरीके से हम थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवेंथ स्टिचेस तक एक एक डबल क्रोशेट बुन लेंगे। सात डबल क्रोशेट बनाने के बाद हमें आठवीं स्टिच में और नौवीं स्टिच में इस तरीके से एक डिक्रीज बनाना है। ये देखिए इस तरीके से। अब यही प्रोसीजर को और पांच बार रिपीट करना है और नेक्स्ट 42 स्टिचेस सिंपल बुननी है और उसके बाद में बाकी की जो स्टिचेस है उसमें यही प्रोसेस को छः बार रिपीट करना है। ये राउंड फिनिश होगा यहाँ पर, उससे यहाँ पर स्लिप स्टिच से अटैच कर लेना है और उसके बाद के दो राउंड, जैसे हमने ये वाला और ये वाला राउंड सिंपल बिना डिक्रीज के बुना, उसी तरीके से ये फिफ्थ वाले राउंड के बाद सिक्स्थ और सेवन्थ वाला राउंड बिना डिक्रीज के बुनना है। तो वो ये राउंड फिनिश करने के बाद बाकी के दो राउंड की बुनाई करती हूँ और नेक्स्ट राउंड में आपसे मिलती हूँ। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे सात राउंड फिनिश होने पर हमारे पास ये आखिरी राउंड में टोटल 138 स्टिच है। ओके, अब हम इस तरफ देखते हैं कि हमारे आठवें राउंड में हमने क्या किया है। तो आठवें, नौ, दस, ग्यारहवें और बारहवें राउंड तक हमने हर एक राउंड में बारह बारह स्टिचेस को डिक्रीज़ किया है। तो उसी तरीके से हमें यहाँ भी डिक्रीज़ करना है। तो अब इससे नेक्स्ट वाले यानी कि सातवें वाले राउंड में हम छः स्टिचेस सिंपल बुनेंगे, सातवीं और आठवीं में डिक्रीज करेंगे, मतलब सातवीं और आठवीं को मिलाकर एक कर देंगे, यानी सातवीं वाली स्टिच डिक्रीज होगी। उसके नेक्स्ट राउंड में हम पांच सिंपल बुनेंगे और छठी डिक्रीज होगी। उसके नेक्स्ट राउंड में चार सिंपल और पांचवी डिक्रीज होगी। उसके नेक्स्ट राउंड में होगी तीन सिंपल और चौथी डिक्रीज। उसके नेक्स्ट राउंड में होगी दो सिंपल और तीसरी डिक्रीज। तो इस तरीके से हमें टोटल पांच राउंड बुनने हैं। हर एक राउंड में हम एक एक नंबर कम करते हुए डिक्रीज करते जाएंगे, ताकि हर राउंड के बाद हमारे पास total all over the round twelve stitches कम हो जाएगी। तो ये इस साइड जो शेप है वो धीरे धीरे हमें मिल जाएगा। फिर आखिरी वाला जो राउंड है वहाँ पर हमने डिक्रीज नहीं किया है, तो यहाँ पर भी छठा यानी कि आखिरी राउंड हम बिना डिक्रीज के सिंपल ही बुनेंगे। तो ये साइड जो हमारा फ्लिप है सेम टू सेम वही शेप वही मेजरमेंट के साथ हमें ये साइड भी मिल जाएगा। तो इतना काम करने के बाद आ, हम मिलते हैं और बाद में ये जो एरिया है बीच का, इसकी हम बॉर्डर बनाएंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर डिक्रीज़ वाले कांस्टेंट फाइव राउंड और उसके बाद बिना डिक्रीज़ का एक राउंड पूरा करने के बाद हमें ये वाली साइड का फ्लिप सेम इसी शेप का और इसी साइज़ का मिल गया है। आप देख सकते हैं दोनों आर्म होल ही सेम टू सेम साइज़ के बने हैं। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए बीच में से आपको थोड़ा सा ये श्रिंक नज़र आ रहा है, बट ये पहनने के बाद परफेक्ट बॉडी शेप ले लेता है। और ये देखिए बहुत ही स्ट्रेचेबल है पीछे से, इसलिए बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये श्रिंक है तो इसे ऐसे ही रहने दीजिए। अब ये देखिए यहाँ का जो इनर पोर्शन है, ये देखिए दोनों फ्लिप, ये नेक लाइन का पीछे का पोर्शन और यहाँ पर ये पोर्शन, ठीक है। यहाँ पर हम अभी बॉर्डर बनाएंगे, तो वो कैसे बनानी है वो देख लेते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए, ये फ्लिप वाले एरिया के तुरंत बाद मैंने यहाँ पर मेरा धागा अटैच कर लिया है। अब शुरुआत में हम धागा ऊपर लाने के लिए एक, दो और तीन चेन बनाएंगे, ठीक है। ये जो तीन चेन हुए ये हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट बनेगा। फिर हम बनाएंगे नेक्स्ट डबल क्रोशेट, उसके बाद एक चेन और उसके बाद सेम जो यहाँ पर हम बना रहे जिस स्पेस में साइड डबल क्रोशेट में, वहाँ पर हमें एक डबल क्रोशेट बनाना है, लेकिन इस उसे पूरा नहीं करना। देखिए यहाँ पर दो लूप्स छोड़े हैं। अब हम इस डबल क्रोशेट में क्या करते हैं, फिर से यार्न ओवर करते हैं, दोनों में से निकालते हैं। इसे हमें इनकम्प्लीट रखना है। फिर से यार्न ओवर करके नेक्स्ट डबल क्रोशेट बनाना है, पहले दो लूप्स में से निकाल लेना है। अब हमारे पास तीन लूप्स बचे हैं, तो यार्न ओवर करके इन तीनों में से एक साथ निकालना है। तो ये इस तरीके से दो डबल क्रोशेट का एक बबल स्टिच बनेगा। उसके बाद हमें एक, दो और तीन चेन बनानी है और नेक्स्ट राउंड की जो स्पेस है साइड डबल क्रोशेट उसे छोड़ देना है और उसके नेक्स्ट राउंड में हमें फिर से दो डबल क्रोशेट का एक बबल स्टिच बनाना है। ये देखिए एक बार हमें दो लूप्स में से निकालना है, फिर यार्न ओवर करके दूसरा डबल क्रोशेट बनाना है, उसके फर्स्ट टू लूप्स में से निकालना है। अब हमारे पास तीन लूप्स बचे हैं, तो यार्न ओवर करना है और तीनों में से एक साथ निकालना है। फिर एक चेन बनानी है, अगेन दो डबल क्रोशेट का एक बबल स्टिच बनाना है। ये incomplete double crochet, again yarn over, next incomplete double crochet. अब हमारे पास तीन लूप्स है, यार्न ओवर और तीनों लूप्स में से एक साथ निकाल लेना है। ठीक है, अब हम एक, दो और तीन चेन बनाएंगे और फिर से इसी तरीके का बबल स्टिच का जो ग्रुप हम बना रहे हैं उसे रिपीट करेंगे। ये देखिए incomplete double crochet, yarn over, next incomplete double crochet, three loops are there in our hook, yarn over, go through all three, one chain, again bubble stitch of two double crochet. ये देखिए इस तरीके से। ठीक है, तो अब देखिए जहाँ पर हमें ये साइड डबल क्रोशेट मिल रहे हैं वहाँ तक ठीक है, हम एक राउंड को छोड़कर नेक्स्ट राउंड में बनाएंगे। जैसे ही हमारा फ्लिप पोर्शन शुरू होगा तो हमें डबल क्रोशेट मिलेंगे। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, ये देखिए अगर हम नेक्स्ट यहाँ पर फिनिश करते हैं तो ये आखिरी वाला राउंड फिनिश छोड़ देना है और फर्स्ट डबल क्रोशेट से शुरू करना है। फिर नेक्स्ट तीन डबल क्रोशेट को छोड़ देना है और चौथे वाले डबल क्रोशेट में सेम ही रिपीट करना है। मैं इतना बुनने के बाद आपको वो बताती हूँ कि कैसे करेंगे। फ्रेंड्स, बैक साइड के पोर्शन में हमारा जो आखिरी वाला राउंड था उसके ऊपर हमने ये ग्रुप ऑफ बबल स्टिच बनाया है। उसके बाद मैंने तीन चेन बना ली है। तो अब हम क्या करेंगे, ये वाला जो पोर्शन है जहाँ पर हमें डबल क्रोशेट मिल रहे हैं तो ये एक, दो और तीन डबल क्रोशेट छोड़कर ये जो चौथी वाली डबल क्रोशेट स्टिच है उसकी हेड चेन में हमें सेम प्रोसीजर रिपीट करना है एक ही स्टिच में। ये देखिए यही वाले डबल क्रोशेट में हम incomplete double crochet, again incomplete double crochet, फिर तीनों लूप्स में से एक साथ निकालना है, फिर एक चेन, अगेन सेम स्टिच में हमें यही प्रोसेस रिपीट करना है। ये देखिए incomplete, Again one more incomplete, three loops, yarn over and go through all three. एक, दो और तीन चेन, और नीचे से भी हमें एक, दो और तीन डबल क्रोशेट छोड़कर चौथे वाले डबल क्रोशेट में यही प्रोसीजर रिपीट करना है। तो इसी तरीके से ये पूरा राउंड फिनिश करना है। उसके बाद हम दूसरा राउंड कैसे बनाएंगे उसके लिए मिलते हैं। सो फ्रेंड्स, ये आखिरी वाला फ़ैन बनाने के बाद मैंने तीन चेन बनाई और फर्स्ट वाले फ़ैन में जो शुरुआत में तीन चेन बनाई थी उसके ऊपर वाली चेन में मैंने स्लिप स्टिच से इस राउंड को ज्वाइन कर लिया है। अब एक और स्लिप स्टिच बनाकर हमें इसे जो बीच में वन चेन गैप छोड़ा था यहाँ पर हमारे धागे को लाना है और फिर एक, दो और तीन चेन बनाकर दो डबल क्रोशेट बनाने हैं उसी मिडल में जो एक चेन बनी है उसमें। सॉरी फ्रेंड्स, बीच में बच्ची का आवाज़ आया था, प्लीज़ इसे इग्नोर कर दीजिएगा। अब ये देखिए तीन चेन और दो डबल क्रोशेट बनाने के बाद हम फिर से एक चेन बनाएंगे और जो हम दो डबल क्रोशेट का बबल स्टिच बना रहे थे उसकी जगह हम तीन डबल क्रोशेट का बबल स्टिच बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब सारे में से इस तरीके से निकाल देना है एक साथ। उसके बाद हमें एक, दो और तीन चेन बनानी है। अगेन जो नेक्स्ट फैन है उसकी जो मिडल स्टिच है वन चेन स्पेस, वहाँ पर हमें एक, फिर दूसरा incomplete double crochet and then तीसरा इनकम्प्लीट डबल क्रोशेट बनाना है और उसके बाद यार्न ओवर करके सारे लूप्स में से एक साथ निकाल लेना है। अगेन वन चेन और फिर से तीन डबल क्रोशेट का एक बबल स्टिच, एक इनकम्प्लीट, दूसरा इनकम्प्लीट एंड then तीसरा इनकम्प्लीट और फिर यार्न ओवर करके सारे लूप्स में से एक साथ निकाल लेना है। अगेन तीन चेन और फिर यही प्रोसेस हमें हर एक मिडल स्टिच में रिपीट करना है और ये दूसरे वाले राउंड को भी फिनिश करना है। सो फ्रेंड्स, ये दूसरे राउंड को भी तीन चेन बनाकर मैंने यहाँ पर स्लिप स्टिच से अटैच कर लिया है। अब यहाँ पर सेंटर वाले स्टिच में हम हुक को डालकर एक और स्लिप स्टिच बना लेंगे ताकि हमारा धागा सेंटर में आ जाए। अब एक, दो और तीन चेन बनाएंगे और फिर जो बीच में एक चेन स्पेस है उसमें सात डबल क्रोशेट बनाएंगे। ये एक, तीन चेन को हमें डबल क्रोशेट की तरह ही काउंट करना है। तो अब ये तीसरा, चौथा, पाँच, छः, सात और ये आठ। आठ डबल क्रोशेट बनाने के बाद हमें नेक्स्ट जो हमारा बबल स्टिच ग्रुप है उसमें जो बीच वाली चेन है वहाँ पर सीधे जंप करना है, बीच में कोई भी चेन नहीं बनानी है और फिर से वो वो वाली स्पेस में, वो वाली वन चेन स्पेस में हमें फिर से आठ डबल क्रोशेट बनाने हैं। तो ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। तो इस तरीके से हमें ये वाला थर्ड और आखिरी राउंड फिनिश करना है। हर एक वन चेन स्पेस में हमें आठ डबल क्रोशेट बनाने हैं और दोनों आठ डबल क्रोशेट के बीच में हमें कोई भी चेन नहीं बनानी है, ठीक है। तो ये राउंड यहाँ पर हम स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे और फिर हम स्लीव्स कैसे बन, बुने, बुनेंगे वो मैं बताती हूँ।
सो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये बॉर्डर की तीन राउंड्स बनाने के बाद ये कुछ इस तरीके से लगेगा। अब हम स्लीव्स बनाएंगे। फुल स्लीव बनाने वाली हूँ मैं यहाँ पर। अगर आपको कैप स्लीव या कुछ अलग अगर आप बना सकते हैं और आपको उस तरीके से बनाना है तो आप वैसे भी बना सकते हैं। यहाँ पर आप रफल स्लीव भी बना सकते हैं। अ, मैंने अपने चैनल पे एक रफल स्लीव का टॉप का वीडियो डाला हुआ है। सेम स्लीव की पैटर्न आप यहाँ पर डालकर इसे रफल स्लीव के साथ भी बना सकते हैं। और अगर आपको स्लीव चाहिए ही नहीं, आप इसे एज it is यहाँ पर जिस तरीके से आपको दिख रहा है इस तरीके से स्लीवलेस भी पहन सकते हैं। ये भी बहुत ही प्यारा लगता है। आपको ये बॉर्डर सिर्फ यहाँ पर डालना है तो डालिए, नहीं डालना ऐसे भी पहनना है तो भी चलेगा। तो अभी इस वक्त हम फुल स्लीव के लिए बुनाई शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मेरे आर्म होल के जो अंडर आर्म सेक्शन है वहाँ पर मैंने धागा अटैच कर लिया है और तीन चेन बना ली है। ये तीन चेन हमारा फर्स्ट डबल क्रोशेट बनेगा। अब सेम स्टिच में हमें एक और डबल क्रोशेट बनाना है। ये देखिए, सेम स्टिच में हमें एक डबल क्रोशेट बनाने के बाद एक चेन बनानी है और उसके बाद सेम वही स्टिच में हमें दो और डबल क्रोशेट बनाने हैं। ये एक और ये दो। तो यहाँ पर हमने एक ही स्टिच में दो डबल क्रोशेट, एक चेन और दो डबल क्रोशेट इस तरीके से बना लिए हैं। अब हमें एक चेन बनानी है और नीचे हमें तीन स्टिचेस छोड़ देनी है। ये देखिए, एक, फिर ये दो और ये तीन छोड़कर चौथी वाली जो स्टिच है वहाँ पर हमें फिर से यही पैटर्न रिपीट करना है, यानी कि दो डबल क्रोशेट, एक चेन और फिर से दो डबल क्रोशेट। तो ये दो डबल क्रोशेट, एक चेन और दो डबल क्रोशेट बनाने के बाद फिर से हम एक चेन बनाएंगे, नीचे से तीन स्टिचेस स्किप करेंगे, एक, दो और तीन, और चौथी वाली स्टिच में फिर से हमें सेम पैटर्न रिपीट करना है, यानी कि दो डबल क्रोशेट बनाने हैं, फिर एक चेन, फिर से दो double crochet in the same stitch. तो इसी तरीके से ये हमें पूरा राउंड फिनिश करना है। ये देखिए, ये जो पूरा हमारा अंडर आर्म का राउंड है वो हम यहाँ तक फिनिश करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट राउंड बताती हूँ। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर मेरा अठारहवां यानी कि आखिरी फैन बना लिया है और फिर एक चेन बना ली है। अब इसे यहाँ पर हम स्लिप स्टिच की हेल्प से जॉइंट कर लेंगे। तो ये हमारा जो फर्स्ट राउंड है ये यहीं पर फिनिश होता है। इसे इसी तरीके से हमें हर बार फिनिश करना है। ये जो फर्स्ट राउंड है यही हमें टिल the end repeat करना है, हमें जितनी लेंथ चाहिए वहाँ तक, ठीक है। तो इसे एंड इस तरीके से करेंगे और नेक्स्ट राउंड की शुरुआत आप देख लीजिए कि कैसे करनी है। यहाँ पर हम एक सिंगल क्रोशेट बनाएंगे, फिर ये दूसरे डबल क्रोशेट के ऊपर एक और सिंगल क्रोशेट बनाएंगे। इससे क्या होगा कि हमारा धागा यहाँ पर बीच तक पहुँच जाएगा। अब एक स्लिप स्टिच ले लेंगे, ये देखिए यहाँ पर बीच में हुक डालकर एक स्लिप स्टिच ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद एक, दो और तीन चेन बनाएंगे, ये फर्स्ट डबल क्रोशेट बनेगा। उसके बाद हम दूसरा बनाएंगे, फिर बीच की चेन बनाएंगे और अगेन यही बीच वाली वन चेन स्पेस में एक और दो डबल क्रोशेट बनाएंगे, यानी कि हम पहले वाले राउंड को ही यहाँ पर रिपीट करेंगे। ये एक चेन बनाएंगे, अगेन नेक्स्ट जो हमारा फैन है उसकी बीच वाली ये जो वन चेन स्पेस है यहाँ पर हमें फिर से वही पैटर्न दोहराना है। एक डबल क्रोशेट, फिर दूसरा, वन चेन, फिर एक और दो डबल क्रोशेट। तो इसी तरीके से हमें एक के ऊपर एक यही राउंड को रिपीट करते हुए हमारी स्लीव की लेंथ हासिल कर लेनी है। और जो हमारा आखिरी हम राउंड बनाएंगे वो यहाँ पर हमने जो आखिरी राउंड बनाया, हर एक वन चेन स्पेस में हमने आठ डबल क्रोशेट बनाए थे। दोनों फ़ैन के बीच में हमने एक भी चेन नहीं ली थी। उसी तरीके से यहाँ पर सपोज़ कि ये हमारा आखिरी राउंड है, तो उसका उस उसमें हमें क्या करना है, ये जो वन चेन स्पेस है वहाँ पर हम आठ डबल क्रोशेट बनाएंगे, फिर बिना एक भी चेन लिए हम ये वाली स्पेस में आठ डबल क्रोशेट बनाएंगे। तो ये आखिरी राउंड इस तरीके से होगा। बाकी सारी स्लीव में हमें यही राउंड को रिपीट करना है। आखिरी राउंड हम ये वाले राउंड को रिपीट करेंगे। तो मैं इसी तरीके से दोनों स्लीव्स बना लेती हूँ और फिर आपसे मिलती हूँ इसके फाइनल लुक के साथ।
So friends, this is the final look of our cardigan और bolero jacket. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया है। यहाँ पर मैंने फुल स्लीव, ये देखिए मैंने आपको बताया था कि मैं फुल स्लीव बनाकर लास्ट राउंड जो है वो सेम ही बनाऊंगी जो हमने इनर बॉर्डर में बनाया है। तो I hope आपको इसका लुक पसंद आ रहा है। ज़रूर बनाइएगा अपने लिए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपने बनाया और आपको कैसा लगा। अगर कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए हमेशा ओपन है, मुझे आप कभी भी कुछ भी पूछ सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले फ्राइडे को। तब तक के लिए बाय बाय।